नमस्कार दोस्तों मैं हूँ स्वारा भासकर आप सभी जानते होंगे आपने देखा होगा किस प्रकार हमारे जो टॉप आथलीप्स हैं रेसलर्स हैं पहलवान हैं वो एक बार फिर से मजबूर हो गए हैं अपने प्रोटेस्ट को शुरू करने के लिए सेक्शुल हरस्मन्ट या यौन उत्पीरं के खिलाफ क्योंकि जो रेसलिंग फेडरेशन के हेड हैं ब्रिजभूशन उनके खिलाफ कई अक्यूजेशन और इल्जामात आए हैं यौन उत्पीरं के और अभी तक महीनों गुजर गए हैं पर अभी तक सरकार की तरफ से कोई कारेबाही नहीं हुई हैं इस आदमी ने अभी तक स्टीफा नहीं दिया इनके खिलाफ केस दर्ज नहीं हुआ है और तेस अपरेल से वापिस हमारे जो टॉप अंतराश्ट्रिय पहलवान हैं वो दोबारा से विरोध प्रदर्शन करने पे मजबूर हो गए हैं दिली में जंतर मंतर में ये जो हु आज का एक बहुत शर्मनाक सच भी दर्शाता है और वो ये कि अगर इस देश में ऐसा शक्स यौनुत पीडन करें जो सत्ता के साथ किसी भी तरीके से संबंधित है खास करके रूलिंग पार्टी में अगर वो हैं तो उनके उन्हें पूरी छूट हैं उनके साथ कुछ नही कहूंगी कि इन पहलवानों की बात इसलिए सुनी चाहिए क्योंकि ये इंटरनेशनल आथलीट हैं इन्होंने प्राइज जीते हैं लेकि मैं ये जरूर कहूंगी हर पीडित व्यक्ती की आवाज जरूरी है उनकी कहानी जरूरी है और हर पीडित का इर्जाम जो है उसको इन पीडिता या एक आम इनसान उनकी क्या हालत होगी कैसे इस देश में कोई यौनोत पीरंग के खिलाफ आवाज उठा सकता है अगर हमारे टॉप इंटरनेशनल जो आथलीट्स हैं स्टार्स हैं उनका ये हाल है और मैं ये भी कहूंगी कि ये सरकार जो राश्टरवाद का इत इतना ढूंग करती है इस सरकार के नेताओं को जब ये आथलीट्स जीत के आते हैं तब बड़ी खुशी-खुशी ये उनके साथ फोटो किछाते हैं तब उन्हें कोई दिक्कत नहीं होती है इनसे मिलने में इसे बात करने में लेकिन अब जब इतना संगीन जुर्म हुआ ह जब इतनी संगीन इल्जामात सामने आए हैं तब कोई भी सत्तधारी पार्टी का नेता रूलिंग पार्टी का कोई नेता इनसे बात नहीं करना जा रहा अभी तक ब्रिजभूशन ने ना इस्तीफा दिया है ना उसे हटाया गया है और अभी भी उसको बचाया जा रहा है तरीके से और केस दर्ज नहीं हुआ है तो यह क्या दर्शा आता है मैं इन सारे पहलवानों को तहे दिल से शुक्रिया कहना चाहूंगी आपने जो अपनी आवाज उठाई है वो बहुत बहादूरी का काम है और इसके लिए ना सिर्फ आने वाली आथलीट्स की पीडिया ल आपने अवाज उठाई है और मैं रिक्वेस्ट करूंगी अपील करूंगी आप सबसे कि प्लीज इन हमारे जो आथलीट हैं इनका समर्थन करें यह जो कौज है यह सिर्फ इनका कौज नहीं है यह हमारे पूरे समाज का कौज है तो अगर आपके दिल में थोड़ी से भी द इनका समर्थन करिए बहुत शुक्रिया